Okay so hello everyone, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप लोग काफी अच्छे होंगे। और जैसे कि हम लोग ने कलर से रिलेटेड जो हमने बेसिक टू एडवांस लेवल के जो हमने स्टार्ट किए थे स्टेप बाय स्टेप वीडियोस, उसमें सारे वीडियोस हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। फिलहाल आज हम लोग बात करने वाले हैं जो आजकल बहुत ही ज्यादा ट्रेंड में चल रहा है, जैसे कि हमारा हो गया Ombré, Sombre, Balayage, Foilayage. तो ये सारी चीजें क्या हैं और इसमें भी वीविंग टाइप में हमें फॉलियाज किस तरह से करना है, बालियाज किस तरह से करना है, वन साइड बालियाज क्या होता है, सारा कुछ दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे। आज का जो हमारा पार्ट है वो है हमारा 37 पार्ट, जो कि इन सारे जो हमारे नए नए टेक्निक्स चल रहे हाईलाइट्स के ऊपर, जो कि बॉटम में आप लोग ने देखा होगा कि कलर ज्यादा रहते हैं और टॉप में हमारा जो है वो डार्क शेड होता है। तो इन सारी चीजों के ऊपर बात करेंगे, यानी कि balayage, foilayage, ombre, sombre, one side balayage, weaving type में किस तरह से बालियाज करते हैं, और हमारा जो दूसरा है कि जिगजैग टाइप में सेक्शनिंग लेके किस तरह से बालियाज करते हैं, सारा कुछ दोस्तों देखेंगे डिटेल में। अगर आप लोग ने चैनल पर पहली बार विजिट किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। और इसके पहले के जो भी वीडियोस अगर आप लोग ने नहीं देखा होगा, जैसे कि हमारा ग्लोबल कलर किस तरह से करते हैं, क्लासिक वीविंग किस तरह से करते हैं, और क्लासिक वीविंग में भी जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हैं वो हमें हाईलाइट्स किस तरह से निकालना है, then zigzag type में किस तरह से, स्लाइस हाईलाइट्स किस तरह से निकालना है, और बेबी लाइट्स, मतलब हमने हाईलाइट्स के ऊपर जो हमारा इसके पहले वाला पार्ट था जो कि हमारा था 35 और 36 वाले जो पार्ट थे उसमें हमने पूरा डिटेल में डिस्कस किए। तो चलिए चलते हैं आज के इस टॉपिक पर, हम लोग पूरा क्लियर करते हैं कि किस तरह से हमें ये जो ट्रेंड में चल रहे हाईलाइट्स को किस तरह से करना है। ये सबसे पहले हम लोग आज बात करेंगे ओम्ब्रे के ऊपर। ओम्ब्रे जैसे कि आप लोगों को पता है कि ये काफी ट्रेंड में रह चुका कलर है ओम्ब्रे कलर, और ओम्ब्रे और बालियाज में ज्यादा डिफरेंट नहीं है, लेकिन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डिफरेंट भी है। जैसे कि मैं आप बोल रहा हूँ ज्यादा डिफरेंट नहीं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट कुछ डिफरेंट है जो कि इन दोनों को अलग करता है, इन दोनों को अलग दिखाता है। क्या दिखाता है उसके पहले आप लोग को ओम्ब्रे अच्छी तरीके से समझ में आना चाहिए कि ओम्ब्रे किस तरह से किया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग ओम्ब्रे के ऊपर बात करेंगे, then उसके बाद में बालियाज के ऊपर जाएंगे। तो ओम्ब्रे में भी कितने टाइप्स होते हैं और बालियाज में भी कितने टाइप्स होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहना दोस्तों, ताकि आप लोग को अच्छी तरीके से समझ में आए। हम एक हेयर ले लेते हैं, ये समझ लीजिए हमारा हेयर हो गया, और ये हमारा जैसे कि आप लोग को पता है कि ये होता है हमारा रूट, ये हमारा एंड जो बॉटम है इसे हम एंड नाम देते हैं, एंड्स रहता है हमारा, और ये हमारा हो गया मिडल लेंथ। ठीक है, ये हमारे हेयर्स के रूट, एंड्स और जो मिडल का एरिया होता है उसे हम लोग मिड लेंथ बोलते हैं। अब यहाँ पर जब हम लोग ओम्ब्रे करते हैं तो हम जब ओम्ब्रे करते थे तो जो हमारा मिड लेंथ था, मिड लेंथ से हमारा हेयर्स जो है वो पूरा हम लोग कलर्स करते थे, यानी कि जो हमारे हेयर्स में जो लाइनिंग है वो प्रॉपर तरीके से लाइनिंग पूरी दिखती थी इस तरह से। यहाँ हम इस टेक्निक को ओम्ब्रे कहते थे, और इसमें जो हमारा कलर रहता था वो कलर हमारा लाइट रहता था। ठीक है, और यहाँ का जो पोर्शन था हमारा, ये हमारा डार्क रहता था, ये हमारा पोर्शन डार्क रहता था और नीचे पूरा लाइट, यानी कि ये पूरा लाइनिंग बहुत ही क्लियरली विजिबल होती थी। और यहाँ पर जो हम लोग लाइट करते थे हेयर्स, ये हमारा लाइट जो कलर रहता था वो समझ लीजिए कि हमारा 8 लेवल, नाइन लेवल या फिर टेन लेवल भी आप लोग बोल सकते हो अगर जिसे ज्यादा लिफ्टिंग चाहिए, यानी कि ब्लॉन्ड की तरफ ये हेयर्स हमारे ज्यादा रहते थे और हाई लिफ्ट रहते थे, और ये जो हमारे हेयर्स रहते थे ये डार्क रहते थे। डार्क यानी कि समझ लीजिए कि पांच नंबर के हेयर्स या फिर सिक्स नंबर के हेयर तक रहते थे, यानी कि ऊपर डार्क और नीचे हमारा लाइट। और आप लोग ने बहुत बार ये कलर देखा भी होगा कि नीचे से पूरा ज्यादा कलरिंग दिखते थे, बेस जो हमारा था वो डार्क रहता था, यानी कि जो टॉप का एरिया। लेकिन इसमें भी एक और टेक्निक आती है जिसे हम लोग बोलते हैं सोम्ब्रे। सोम्ब्रे टेक्निक आप लोग को मैं इसमें इस पे भी एग्जांपल देके बताता हूँ कि इन दोनों में क्या डिफरेंट है। तो समझ लीजिए कि ये हमारा हेयर्स हो गया। अब ये हेयर में भी जैसे कि हमें इसे कहते हैं रूट, ये हो गया हमारा एंड और ये हो गया हमारा मिड लेंथ, ठीक है। अब यहाँ पर भी हमारा सेम उसी तरह कलर होता था जिससे हम लोग यहाँ पर हमने कलर किया, यानी कि हमारी जो लाइनिंग है उस लाइनिंग को पूरा प्रॉपर हमारा हॉर्स लाइन जो दिखता था वो क्लियरली दिखता था एकदम। और यहाँ पर हमारा जो एक डिफरेंट इसमें ये था कि हमारे जो ये हेयर्स थे ये तो हमारे जो यहाँ के जो रूट के नजदीक से जो थे वो तो डार्क रहते ही थे, बट यहाँ पर जो हम लोग बॉटम में मतलब मिड लेंथ से लेकर एंड तक जो कलर करते थे वो हमारे ज्यादा लाइट नहीं रहते थे, यानी कि समझ लीजिए कि ये सिक्स लेवल तक या फिर ज्यादा से ज्यादा सेवन लेवल तक रहते थे। और सेवन लेवल तक जो रहते भी थे तो वो कूल टोन में रहते थे, वार्म टोन में नहीं रहते थे। सोम्ब्रे यानी कि दोनों सोम्ब्रे यानी कि एक सोबर लुक, मतलब कि दोनों में ज्यादा डिफरेंट नहीं चाहिए, बस थोड़ा बहुत डिफरेंट चाहिए। जैसे कि ये हमारा जो है डार्क जो हमारा है हेयर, ये समझ लीजिए चार नंबर का है या फिर ज्यादा से ज्यादा पांच नंबर का, और इसमें डिफरेंट यानी कि एक से दो लेवल का ही डिफरेंट रहता था, लेकिन हमारा डिफरेंट पता चलता था। तो ये हमारा सोम्ब्रे वाला टेक्निक हो गया। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि दोनों में यहाँ पर ओम्ब्रे में कितना डिफरेंट था, पांच लेवल का है ऊपर का हमारा डार्क हेयर, तो आठ नौ दस ये हमारे लेवल लाइट्स वाले हेयर जो बॉटम के थे, थे वो इतना ज्यादा दोनों में डिफरेंट थे, लेकिन सोम्ब्रे में सोबर लुक दिखता था, यानी कि ज्यादा डिफरेंट नहीं था। दोनों कलर में हमारी जो टेक्निक थी वो टेक्निक हमारी सेम ही थी, यानी कि दोनों में हमारा मिडल लेंथ से हमारा कलर बॉटम में था, लेकिन यहाँ पर हमारा डार्क कितना करना लाइट कितना करना वो डिपेंड करता था। अगर नीचे भी ज्यादा लाइट नहीं है, डार्क शेड में ही है, तो हमारा ये सोम्ब्रे कलर हो जाता था, और यहाँ पर लाइट ज्यादा नीचे रहता तो ये होगा ओम्ब्रे कलर हो जाता था। तो ये तो हमारे जो पहले की टेक्निक थी जो हम ज्यादा यूज करते थे वो हो गया। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे जो ज्यादा ट्रेंड में चलने वाला आज के टाइम का है, वो है हमारा तीसरा नंबर बलियाज। जी हाँ दोस्तों, काफी ज्यादा ट्रेंड में चल रहा है ये कलर, जैसे कि आप लोग को पता है। अब यहाँ पर मैं आप लोग को एक बहुत ही अच्छी तरीके से एग्जांपल देके बताता हूँ कि इन दोनों में डिफरेंट क्या है। देखने में तो आप लोग को सेम ही लगेगा, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट की वजह से यहाँ पर काफी एकदम अलग चीज आ जाता है। क्या आता है चलिए देखिए। यहाँ पर जो हम लोग बालियाज में करते थे सेम इसी तरह हमारा बॉटम में जो इंड्स है वो इंड्स में हमारा सेम उसी तरह हमारा कलर रहता था, लाइट नीचे का और ऊपर का डार्क। तो समझ लिए ये हमारा रूट हो गया, ये हमारा हो गया एंड और ये हमारा हो गया मिड लेंथ। तो यहाँ पर आप लोग को देखने मिलेगा कि हमारा जो कलर करते थे वो सेम ही हमारा कलर उसी तरह हो रहा है जिस तरह से हमने ओमरे में किया। बट यहाँ पर आप लोग को जो इस तरह से लाइनिंग देखने मिल रही है ओमरे और सोमरे में, यहाँ पर आप लोग को लाइनिंग नहीं देखने मिलेगी। यहाँ पर हम लोग एक वी टाइप का जो हम लोग हाईलाइट्स है वो क्रिएट करते थे और ये जो हमारा कलर ये पूरी तरीके से मर्ज होता है बालियाज में, इस तरह से मर्ज होता है। यानी कि आप लोग को ये जो लाइनिंग है इस तरह से आप लोग को लाइनिंग पूरा प्रॉपर तरीके से देखने नहीं मिलेगी, इस तरह से मर्जेबल आप लोग को हेयर्स देखने मिलेगा। ये देखिए इस तरह से, मतलब यहाँ साइड से हमारे वी शेप आएगा और देन हमारा ये जो कलर है ये मिडल लेंथ से जो बॉटम जो हमारा ऊपर का जो रूट का एरिया है उस तरफ आप लोग को पूरा मर्जेबल लुक मिलेगा। मतलब कि आप लोग को ऐसा पता नहीं चलेगा कि हमारा जो हेयर्स में जो लाइनिंग है वो लाइनिंग आई कहाँ से। तो ये हो गया हमारा बालियाज। अब यहाँ पर आप लोग को बालियाज में अगर आप लोग को यहाँ पर हमारा जो हेयर्स है अगर यहाँ पर आप लोग को लाइट्स ज्यादा चाहिए और यहाँ पर तो हमारा डार्क रहेगा ही, ये जो हमारा है वी शेप तक हमारा जो है कलर रहेगा, बाकी मिडल का जो एरिया है वो हमारा डार्क ही रहेगा। लेकिन यहाँ पर लाइट्स अगर आपको ज्यादा चाहिए तो यहाँ पर हम लोग एक और टेक्निक यूज करते हैं बालियाज के जैसा, वो होता है हमारा फॉलियाज। जी हाँ दोस्तों, फॉलियाज जो हमारा होता है वो सेम टेक्निक यही है, लेकिन यहाँ पर आप लोग को एक चीज डिफरेंट देखने मिलेगी कि यहाँ पर जो हम लोग टेक्निक कर रहे हैं बालियाज की तरह ही सेम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप लोग का जो कलर आएगा वो कलर आप लोग जब कर लोगे तब यहाँ पर आप लोग को फॉइल का यूज करना है, इसीलिए इसका नाम दिया गया फॉलियाज। अगर आप लोग बालियाज कर रहे हो तो आप लोग का जो शेड आएगा, आप लोग फॉइल यूज नहीं करोगे तो ये थोड़ा डार्क में ही शेड आएगा। यानी कि आप लोग समझ लीजिए कि यहाँ का जो आप लोग हेयर है वो सेवन लेवल तक ज्यादा से ज्यादा या फिर सिक्स लेवल तक हमारा जो हाईलाइट्स रहेगा, जैसे कि हमने सोमरे में किया था उस तरह रहेगा। लेकिन यहाँ पर हम लोग को अगर ज्यादा लाइट्स चाहिए, यानी कि यहाँ पर जैसे कि nine level nine ten level तक अगर इस तरह से आप लोग को जो हमारा ये कलर है वो चाहिए तो यहाँ पर आप लोग को फॉइल यूज करना पड़ेगा। इस फॉइल यूज करने के बाद आप लोग यहाँ पर eight nine ten level use कर सकते हैं, क्योंकि अगर फॉइल यूज नहीं हो रहा है यहाँ पर तो आप लोग का ज्यादा लिफ्ट नहीं होगा, और ज्यादा लिफ्ट जब नहीं होगा तो सेवन या सिक्स लेवल तक ही आप लोग यहाँ पर हमारा बालियाज में कर सकते हो। बस यहाँ पर आप लोग को टेक्निक देखे कि इन दोनों में टेक्निक यही है कि यहाँ पर हमारा वी शेप आता है, लाइन इसमें जो सोमरे और ओमरे में दिखता है वो लाइन इसमें नहीं दिखेगा, इसमें पूरा मर्जेबल आप लोग को लगेगा और यहाँ पर हमारा एक वी शेप का क्रिएट होगा जिसे हम लोग बालियाज टेक्निक बोलते हैं। और बालियाज में जब हम फॉइल यूज करते हैं तो हमें ज्यादा लिफ्टिंग अगर चाहिए तो उसके लिए हम लोग फॉइल यूज करते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं फॉलियाज। तो ये तो हो गया हमारा Ombré Sombré Balayage Foilayage। अब इसमें एक और होता है वन साइड बालियाज। अब ये वन साइड बालियाज क्या होता है? वन साइड बालियाज यानी कि आप लोग को मैं क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पर फोर्थ नंबर हम लोग लेते हैं कि वन साइड बालियाज, ठीक है, वन साइड।
बालियाज। अब यहाँ पर वन साइड बालियाज क्या है? वन साइड बालियाज यानी कि आप लोग ने देखा यहाँ पर कि हमने जो वी बनाया वो हमारा दोनों साइड से था, बट यहाँ पर हमारा जो वी बनता है, जो हमारा समझ लीजिए हेयर है, ये हेयर्स में हमारा ये हो गया रूट, ये हो गया हमारा इंड्स और ये हो गया हमारा मिडल लेंथ, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा वन साइड मतलब कि समझ लीजिए कि ये जो हमारा ये लेफ्ट साइड का हेयर है, तो इस लेफ्ट साइड के हेयर में अगर आप लोग को जब आप लोग बालियाज करोगे तो उसमें आप लोग को सेम उसी तरह मर्जेबल करना है, यानी कि ये जो लाइनिंग है इस तरह से लाइनिंग आप लोग का नहीं आएगा वन साइड बालियाज में, इस तरह से आपको करना है। लेकिन यहाँ पर जो हमने वी बनाई है दोनों साइड से, ये दोनों साइड से वी नहीं आएगा आपका, इसका आपको वी खाली वन साइड से ही आएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर ये लेफ्ट साइड का सेक्शन है तो आप लोग को लेफ्ट साइड के सेक्शंस में आप लोग को ये वन साइड में आएगा, और अगर ये राइट साइड का सेक्शन कर रहे हो तो इस साइड में आएगा, ये हमारा लेफ्ट साइड का नहीं आएगा। समझ लीजिए कि ये हमारा हेयर से ये हमने लिया बेसिक फोर सेक्शंस, तो अगर आप लोग इस तरफ का हेयर कर रहे हो तो यहाँ पर आप लोग का कलर आएगा बालियाज की तरह मर्जेबल, और यहाँ पर हमारा वी शेप का खाली एक हमारा एंगल आएगा ये वाला। और अगर इस तरफ से कर रहे हो आप लोग लेफ्ट साइड से, तो यहाँ पर हमने कलर किया, then यहाँ पर हमारा वन साइड में खाली हमारा we type में आएगा, यानी कि आप लोग को ये दोनों साइड में कर रहे वो नहीं आएगा। तो ये हो गया हमारा वन साइड बालियाज। तो इस तरह से आप लोग को मैंने Ombré Sombre Balayage Foilayage और ये वन साइड बालियाज टेक्निक बताई। बट यहाँ पर आप लोग को एक चीज और बता दूं कि इसमें हम लोग जो वीविंग टाइप करते हैं, यानी कि जो हम लोग वीविंग यूज करते हैं, उस वीविंग में भी आप लोग बालियाज कर सकते हो, या फिर जो हम लोग जिगजैग करते हैं उस जिगजैग में भी आप लोग बालियाज कर सकते हो। किस तरह से आप लोग को टेक्निक जो है वीविंग वाली जो मैंने इसके पहले बताई, आप लोग को उसी तरह यूज करनी है। बस आप लोग जो आप, आप लोग कलर करोगे तो फ्री हैंड टेक्निक से आप लोग करोगे। जी हाँ दोस्तों, इस बालियाज टेक्निक को हम लोग फ्री हैंड टेक्निक भी कहते हैं, जिसे आप लोग को कभी कंफ्यूज मत होना कि फ्री हैंड टेक्निक क्या होता है। तो इसे हम लोग फ्री हैंड टेक्निक भी कहते हैं, तो आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। फ्री हैंड टेक्निक जब बोला जाए तो समझ आना ये बालियाज है। अगर आप लोग को ज्यादा लिफ्टिंग चाहिए, आप लोग क्लाइंट बोल रहे हैं मुझे बॉटम में नाइन टू टेन लेवल तक लिफ्ट चाहिए, तो आप लोग वहां पर फॉइल यूज करोगे तो ये हो गया फॉलियाज। और अगर वन साइड बालियाज यूज करना तो इस तरह की टेक्निक आप लोग यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग को समझ में आ गया, और ये भी समझ में आ गया कि वीविंग टेक्निक और जिगजैग से भी आप लोग बालियाज किस तरह से कर सकते हैं। यानी कि वीविंग टेक्निक लिया आप लोग ने, एक एक पतला पतला वीविंग लिया, और then उसके बाद में आप लोग फ्री हैंड टेक्निक से उसे हाईलाइट्स करोगे, जिस तरह से हमने यहाँ पे किया मर्जेबल हाईलाइट, लाइनिंग बिल्कुल भी जैसे इसमें हॉर्स लाइनिंग दिख रहा है वैसे नहीं दिखना चाहिए, मर्जेबल आप लोग को एकदम अच्छी तरीके से यूज करना है। यहाँ पर हमने जो हेयर्स लिया है वो स्लाइस हेयर्स लिया है। स्लाइस हेयर्स पे मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि स्लाइस हेयर्स पे आप लोग जब बालाज करोगे तो स्लाइस टाइप का एक सेक्शन लेना है, then उस पर आप लोग को करना है। लेकिन आप लोग विविंग और जिगजैग का भी टाइप का विविंग निकाल के, सेक्शन निकाल के then उस पर आप लोग फ्री हैंड टेक्निक से बालियाज कर सकते हो। ओके सर, I hope कि आप लोगों को पूरा क्लियर हो चुका होगा कि ombre, sombre, balayage, foilayage, one side balayage और विविंग और जिगजैग टाइप के सेक्शन में भी फ्री हैंड टेक्निक से बालियाज किस तरह से किया जा सकता है। सारा कुछ पूरा क्लियरली हमने कर दिया। आज का जो हमारा 37 पार्ट था, यहाँ पर हमारा जो भी कलर से related basic to advance level का जो हमने समझ लीजिए कि step by step video start किया था वो आज हमारा खत्म होता है। बट एक और हमारा टॉपिक रह जाता है, वो है हमारा क्रेजी कलर। क्रेजी कलर को हम लोग को किस तरह से करना है, क्रेजी कलर को इतना आसान मत समझिए, क्योंकि उसमें भी बहुत बार ऐसा होता है कि ब्लू कलर करने जाते हैं और ग्रीन हो जाता है, वॉयलेट करने जाते हैं तो हमारा ब्राउन हो जाता है। तो ये पूरी टेक्निक को किस तरह से क्रेजी कलर में करेंगे, ये हमारा नेक्स्ट वाला वीडियो आने वाला है, जिससे हमारा जो हमारा 38 पार्ट है उसमें हमारा पूरा हमारा जो कलर से रिलेटेड जो हमने बेसिक टू एडवांस लेवल का जो हमने स्टार्ट किया था स्टेप बाय स्टेप, पूरा वीडियोस हमारे खत्म हो जाएंगे। अगर आप लोग ने नहीं देखा तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, हेयर कलर साइंस, वहां पर पूरा डिटेल में हमने बेसिक टू एडवांस लेवल का कलर, then उसके बाद में हमारा step by step hair cut किस तरह से किया जाता है, सारा कुछ हमने डिटेल में कंप्लीट किए। और इसके बाद हमारा शुरू होगा हमारा स्मूथनिंग से रिलेटेड जो भी आपका केमिकल में प्रॉब्लम होता है, यानी कि स्मूथनिंग में शाइन नहीं आ रही है, स्मूथनिंग में आप लोग को कर्ल्स आ जा रहे हैं, प्रॉपर शाइन नहीं आ रही है, एप्लीकेशन किस तरह से करना है, सारा कुछ दोस्तों ये हमारा कलर का पूरा खत्म हो जाने के बाद उस पर हम लोग बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप, पूरा डिटेल में हम लोग स्मूथनिंग के ऊपर पूरा डिटेल में वीडियो देखेंगे। तो चलिए वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिए और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।